Hello guys, welcome to my channel. मैं अनु। आज का जो मैं मेकअप लुक करने वाली हूँ ये है Lohri Makeup Look और आप इसे Panjabi Makeup Look भी कह सकते हैं। जैसा कि आप लोगों को पता है कि लोहड़ी आने वाली है तो ये ब्यूटीफुल सा मेकअप लुक मैंने उसी के लिए क्रिएट किया है। I hope आप लोगों को ये मेकअप लुक पसंद आएगा। पसंद आए तो वीडियो को लाइक ज़रूर करना। तो मेकअप लुक स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले मैं यहाँ पे यूज़ कर रही हूँ लैक्मे नाइन टू फाइव का mattifying face toner with green tea. ये वाला जो टोनर है आपके फेस को हाइड्रेट रखता है और रिफ्रेश बनाए रखता है और इसे मैं थोड़ा सा ड्राई होने दूँगी अच्छे से। नेक्स्ट मैं यूज़ कर रही हूँ ये निविया की सॉफ्ट मॉइस्चराइज़र क्रीम। जैसा कि आप जानते ही हैं विंटर्स चल रहे हैं, विंटर्स में ना स्किन काफ़ी ड्राई हो जाती है और मेरी स्किन जो है वो नॉर्मल है तो मैं विंटर्स में मॉइस्चराइज़र ज़रूर लगाती हूँ। और अगर आपकी स्किन ऑयली है तो आप इसे अवॉइड भी कर सकते हैं। यहाँ पर मैंने मॉइस्चराइज़र को पूरे फेस पर अच्छे से लगा लिया है। एंड नेक्स्ट मैं यूज़ कर रही हूँ स्विस ब्यूटी का real makeup base highlighting primer. Swiss Beauty का ये वाला जो हाईलाइटिंग प्राइमर है ना, पर्सनली मुझे काफ़ी पसंद आता है। ये मैंने न्यू मंगाया है, एक मेरा ख़त्म हो गया था। और इसे लगाने के बाद है ना, आपका जो फेस है एकदम ग्लो सा करने लगता है और जो आपके पोर्स हैं वो भी अच्छे से मिनिमाइज़ हो जाते हैं। नेक्स्ट मैं यूज़ कर रही हूँ वेट एन वाइल्ड की ब्रोस ग्रेट। इसमें से सबसे पहले मैंने ब्रश से जेल लिया है। जेल से अपनी दोनों आईब्रोज़ को अच्छे से सेट किया है। Then मैंने ब्राउन कलर लिया है ब्रश से, फिर मैं अपनी आईब्रोज़ को अच्छे से फिल कर रही हूँ और यहाँ पे मैं अपनी दोनों आईब्रोज़ को अच्छे से फिल कर लूँगी। और अब मैं नेक्स्ट यूज़ कर रही हूँ स्विस ब्यूटी की कवर स्टूडियो की ये कंसीलर पैलेट और इसमें से मैंने ये ब्रश से कंसीलर लिया है और इसे मैं अपनी लिड पर अच्छे से लगा रही हूँ। और यहाँ पे मैंने दोनों आइज़ पर सबसे पहले कंसीलर को लगाया है। Then मैं अब मैं यहाँ पे ये ब्यूटी ब्लेंडर ले रही हूँ। ब्यूटी ब्लेंडर से जो मैंने कंसीलर लगाया है ना, उसे अच्छे से सेट कर रही हूँ। और अब मैं यहाँ पे ये लैक्मे का रोज़ पाउडर ले रही हूँ। रोज़ पाउडर जो मैंने कंसीलर लगाया है ना, उसके ऊपर मैं ये रोज़ पाउडर लगाऊंगी। ऐसा करने से आपका जो आई मेकअप है ना अच्छे से होता है और थोड़ा सा उभर के आता है। तो मैंने दोनों आइज़ पर अच्छे से रोज़ पाउडर को लगा लिया है। अब मैं यहाँ पे ये कार्मिनल थ्री की आई शेडो पैलेट यूज़ कर रही हूँ और इसमें से मैंने ब्रश से ये बहुत लाइट वाला जो ऑरेंज कलर होता है ना, वो वाला मैंने पिक किया है। और जो मेरी क्रीज़ है ना, वहाँ पर मैं इसे अच्छे से लगा रही हूँ और अच्छे से ब्लेंड कर रही हूँ। नेक्स्ट मैंने ये हिलीरोडा की आई शेडो पैलेट ली है। इसमें से मैंने ये डार्क ग्रीन कलर लिया है और इसे मैं ये जो मेरी लिड है ना, उसका जो आउटर कॉर्नर है वहाँ पर मैं इसे अच्छे से लगा रही हूँ और अच्छे से ब्लेंड करूँगी।
और ब्लेंड आप जितना अच्छे से करोगे उतना अच्छा आपका आई मेकअप होता है। अब मैंने यहाँ पे ये कंसीलर पैलेट में से कंसीलर पिक किया है ब्रश से और इससे मैं हाफ़ कट क्रीज ड्रॉ करूँगी। तो मैंने इनर कॉर्नर से हाफ़ लिड तक मैंने ये कंसीलर को लगाया है। और अब मैं यहाँ पे ये शिमर कलर ले रही हूँ, ये आ, मेरा मैक का है और इसे मैं ब्रश से जो है ना वो हाफ़ जो मैंने कट क्रीज ड्रॉ करी है वहाँ पर मैंने इसे लगाया है। नेक्स्ट मैं अब ये लैक्मे का आईलाइनर यूज़ कर रही हूँ। ये मुझे काफ़ी पसंद आता है और इजी तरीके से ये लग जाता है, तो मैं मोस्टली इसे ज़्यादा लगाना पसंद करती हूँ। तो मैंने आईलाइनर को अच्छे से लगा लिया है। नेक्स्ट मैं ये मार्स का मस्कारा यूज़ कर रही हूँ। काफ़ी अच्छा मस्कारा है, आपके जो लेसेज हैं उन्हें अच्छा खासा वॉल्यूम दे देता है। नेक्स्ट मैंने अब उसी कंसीलर पैलेट में से ये ऑरेंज कंसीलर लिया है और इसे मैं अपने जो मेरे डार्क सर्कल है ना वहाँ पर मैं ब्रश से लगा रही हूँ और जहाँ जहाँ मुझे थोड़े स्पॉट्स हैं या पिगमेंटेशन है मैंने वहाँ वहाँ इस कंसीलर को लगाया है। और अब मैं ब्यूटी ब्लेंडर ले करके जो मैंने ऑरेंज वाला कंसीलर लगाया है उसे अच्छे से सेट करूँगी। और अब मैं यहाँ पे ये स्वीट स्वीटी का कंसीलर ले रही हूँ। कंसीलर को मैं जो मेरे हाइलाइट्स वाले पॉइंट हैं मैं वहाँ पे कंसीलर को लगा रही हूँ। जैसे डार्क सर्कल हुए, आपका फोरहेड, नोज़ और चिन, वहाँ पर मैं ये कंसीलर को लगा रही हूँ। स्वीट स्वीटी का ये वाला जो कंसीलर है ना, ये सच में काफ़ी अच्छा कंसीलर है। अगर आप कोई आ, कम प्राइस में अच्छा कंसीलर देख रहे हैं ना तो आप इसे ज़रूर परचेज़ करिए। ये जो आपकी dark circle, dark spot, pigmentation जो होती है उसको काफ़ी अच्छे से हाइड करता है और इजी तरीके से ये ब्लेंड भी हो जाता है। आप देख ही सकते हैं मैं ब्यूटी ब्लेंडर से इसे ब्लेंड किया है। नेक्स्ट मैं यूज़ कर रही हूँ ये मेबलिन फिटमी का मैट प्रोलेस 220 फाउंडेशन और इसे मैं डॉट डॉट करके पूरे फेस पर अच्छे से लगा लूँगी और थोड़ा सा फाउंडेशन मैं अपनी नेक पर भी लगा रही हूँ। ये वाला जो फाउंडेशन है मेबलिन फिटमी का काफ़ी अच्छा फाउंडेशन है, काफ़ी अच्छा कवरेज देता है आपके फेस पर। और मैं यहाँ पे ये डैम ब्यूटी ब्लेंडर का यूज़ कर रही हूँ इसको ब्लेंड करने के लिए, तो काफ़ी इजी तरीके से ब्लेंड हो रहा है। एंड यहाँ पे थोड़ा फेस जो है वाइट दिख रहा है ना, कुछ टाइम में ये है ना आपकी स्किन से ही मैच होने लगेगा, इतना अच्छा फाउंडेशन है। और इस फाउंडेशन में काफ़ी शेड्स भी मिलते हैं आपकी स्किन की अकॉर्डिंग। और अब मैं नेक्स्ट ये स्वीट स्वीटी का कंसीलर ले रही हूँ और जो मेरे डार्क सर्कल है ना वहाँ पर मैंने ये कंसीलर को लगाया है और ब्यूटी ब्लेंडर से इसे मैंने ब्लेंड किया है। अब मैं यहाँ पे ये लैक्मे का रोज़ पाउडर लूँगी और जो मेरा मेकअप बेस था उसको मैं सेट करूँगी अच्छे से इस रोज़ पाउडर से। तो मैंने यहाँ पे ये ब्रश से पूरे फेस को अच्छे से लगा लिया है और थोड़ा सा मैं यहाँ पे अपनी नेक पर भी ये रोज़ पाउडर को लगा रही हूँ। यहाँ पर मैं ये लोअर लेस लाइन पर है ना ग्रीन कलर लगा रही हूँ और ये मैं थोड़ा आउटर की साइड पर लगा रही हूँ। और नेक्स्ट मैं ये काजल का यूज़ करूँगी। ये मेरा वेट एन वाइल्ड का वाइट काजल है और इसे मैं वाटर लाइन पर लगा रही हूँ।
एंड यहाँ पर मैं आई शेडो पैलेट में से ये मैंने वाइट वाला जो शिमर कलर होता है ना, वो ब्रश से लिया है और जो मेरी आइज़ का जो इनर कॉर्नर है ना, उसको मैं हाईलाइट कर रही हूँ। यहाँ पर मैंने आईब्रोज़ की जो नीचे हाईलाइट करते हैं, उसको भी थोड़ा थोड़ा हाईलाइट किया है। और अब मैं यहाँ पे ये कलर क्वीन का टिंट ले रही हूँ एज अ ब्लश के लिए और इसे मैं फिंगर से ही लगा रही हूँ अपने दोनों चिक्स पर और काफ़ी अच्छे से लग जाता है ये टिंट और फिंगर से ही इसे मैं हल्का हल्का मैंने नोज़ पे भी लगा लिया है और हाइलाइटर के लिए स्विस ब्यूटी का हाइलाइटर यूज़ कर रही हूँ और फेस को अच्छे से हाईलाइट करूँगी। हाइलाइटर लगाना मुझे काफ़ी पसंद आता है। इसे लगाने के बाद है ना, आपके फेस पर है ना एक ग्लो सा आ जाता है। हाइलाइटर को अच्छे से लगा लिया है। नेक्स्ट मैं यूज़ कर रही हूँ ये स्विस ब्यूटी की लिप लाइनर पेंसिल और इससे मैं जो मेरे लिप्स हैं उसको अच्छे से शेप दूँगी। लिप लाइनर लगाने के बाद लिपस्टिक है ना काफ़ी अच्छे से लगती है। लिपस्टिक के लिए ये ब्लू हेवन की लिपस्टिक का यूज़ कर रही हूँ और जो इसका जो कलर है ना, ये थोड़ा पिंक कलर है और ये मैट लिपस्टिक है। लगने के बाद है ना काफ़ी प्यारी लग रही थी ये इस वाले मेकअप लुक पर। तो आप देख ही सकते हैं। और नेक्स्ट मैं मेकअप को सेट करने के लिए मेकअप फिक्सर का यूज़ कर रही हूँ। ये स्विस ब्यूटी का मेकअप फिक्सर है और एंड में ये ब्यूटी ब्लेंडर लेकर के ना जो मेकअप फिक्सर है उसको अच्छे से सेट कर दूँगी। यहाँ पर मेरा मेकअप कंप्लीट हो गया है और अब मैं हेयर स्टाइल के यहाँ पे चोटी बनाई है क्योंकि ये Panjabi Makeup Look है तो चोटी अच्छी लगती है। और चोटी बनाने के बाद मैंने ये छोटी छोटी क्लिप्स लगाई हैं, इससे काफ़ी अच्छा लुक आएगा। और यहाँ पे मैंने ये जो क्लिप्स हैं अच्छे से लगा ली हैं और दुपट्टा जो है वो मैंने नेक से टच करके लगाया है और जो लेस है वो उसकी फ्रंट पे रहने दी है। इससे काफ़ी अच्छा लुक लग रहा था। तो आप देख ही सकते हैं ये है मेरा फाइनल मेकअप लुक जो कि मैंने लोहड़ी के लिए किया है। I hope ये वाला जो मेकअप लुक है आप लोगों को पसंद आएगा। पसंद आए तो प्लीज़ मेरे चैनल को लाइक, शेयर एंड सब्सक्राइब ज़रूर करना। Thanks for watching.